Hello students, how are you all? Hope all of you are fine. So today our topic is clause. Clause, C L A U S E, clause. So first of all, what is a clause? हमको पता होना चाहिए कि एक क्लोज होता क्या है। A clause is a group of words. Clause क्या होता है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है। आपको कुछ वर्ड्स मिलते हैं उस ग्रुप में जिसमें एक सब्जेक्ट और एक वर्ब, आपको क्या मिलता है उसमें? एक सब्जेक्ट और एक वर्ब आपको जरूर मिलेगी किसी भी क्लोज के अंदर। ये मैंडेटरी है, मैंडेटरी मीनिंग कंपलसरी है भी आपको सब्जेक्ट और वर्ब तो उसमें क्लोज में होगी ही होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, राइट। तो आपको क्या क्लोज क्या होता है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स है और उस ग्रुप ऑफ वर्ड्स में एक सब्जेक्ट और एक वर्ब का होना बहुत ही जरूरी है। देखो तभी तो पता चलेगा ना आपको कुछ भी कौन सा क्लोज है। फॉर एग्जाम्पल देखिए आप, ही रन्स। अब ही रन्स में क्या है? ही क्या है हमारा सब्जेक्ट है, you know that. Runs, runs is a verb. तो यहाँ सब्जेक्ट आया, यहाँ वर्ब आई। यही बात हुई थी भी क्लोज की पहचान क्या होती है कि उसके अंदर एक सब्जेक्ट और एक वर्ब जरूर होती है। तो ये क्या है हमारा, ये हमारा क्लोज बन जाता है। अब आप कहोगे ये तो सेंटेंस हो गया सर, तो सेंटेंस, ये sentence as well as clause, ये सेंटेंस भी है और क्लोज भी है, राइट। कुछ एक क्या होता है, जो क्लॉजेज होते हैं वो सेंटेंस हो सकते हैं, राइट। कुछ एक क्लॉजेज ऐसे होते हैं, बट, बट ज़्यादातर जो क्लॉजेज होंगे उसमें क्या होगा, आपको फुल इंफॉर्मेशन नहीं मिलती उसको, उसके लिए क्या होता है आपको कुछ और मतलब, अ, इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट रहती है, तो तब वो जाके एक सेंटेंस बनता है। तो अब आपको थोड़ा सा डिफरेंस के लिए मैं बता रहा हूँ कि सेंटेंस और क्लोज में फ़र्क क्या होता है। तो sentence you know that gives us full information. जो सेंटेंस होता है वो क्या होता है, हमको फुल इंफॉर्मेशन देगा, कोई भी बात का पूरा मैसेज कन्वे होगा हमको, वो यानी इनकम्प्लीट नहीं होगा, वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे रहा होगा। ऑन द अदर हैंड जो क्लोज है वो not compulsory to give full information, ये कोई जरूरी नहीं है कि ये हमको फुल इंफॉर्मेशन दे। क्लोज के केस में ये जरूरी नहीं है कि वो हमको फुल इंफॉर्मेशन दे, बट सेंटेंस में क्या होता है, हमको फुल इंफॉर्मेशन मिलती है। अंडरस्टैंड? तो फिर से बात करते हैं, जो क्लोज होता है ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है और उसके अंदर एक सब्जेक्ट और एक वर्ब मैंडेटरी होती है, मतलब कंपलसरी होती है, right. He runs, he laughs, he kicks, मतलब कुछ भी बना सकते हैं हम। तो उसमें देखो ये सब्जेक्ट और ये वर्ब आ गई, तो इसका मतलब ये क्या है, ये एक क्लोज है, राइट। तो मैंने आपको बताया भी बहुत सारे क्लोजेज ऐसे होते हैं जो हमको कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं देते, right. On the other hand जो सेंटेंस होता है वो हमको क्या होता है, फुल इंफॉर्मेशन देता है। तो ये डिफरेंस रहता है क्लोज और सेंटेंस के बीच में, राइट। छोटे छोटे क्लोजेज मिलके सेंटेंस बना सकते हैं, मतलब small clauses can make a complete sentence. For example आप देखिए इसमें I remember what you bought yesterday. तो I remember, देखो आई क्या है हमारा सब्जेक्ट है, रिमेंबर क्या है हमारा वर्ब, राइट। अब ये देखिए what you bought yesterday, ये हमारा क्लोज है। अब ये what you bought yesterday, तुमने जो कल खरीदा, क्या ये अपने आप में कंप्लीट सेंटेंस है? नहीं है, तो ये क्लोज है। तो यहाँ देखिए, देखो सब्जेक्ट और वर्ब एक क्लोज हुआ, ये देखो ये सब्जेक्ट और ये verb, buy bought bought verb ही तो होती है ना, तो एक सब्जेक्ट और एक वर्ब ये हुआ, तो दो, देखो दो क्लोज मिल गए, तो उन्होंने क्या किया, एक सेंटेंस बना दिया। तो छोटे छोटे क्लोजेस मिलके सेंटेंस बना सकते हैं और बनाते हैं। <coughs> सॉरी, तो आपको पता चला कि जो भी एक, एक जो क्लॉज होता है वो मतलब जरूरी नहीं है सेंटेंस हो, पर एक सेंटेंस में क्लॉजेस होते हैं। अंडरस्टैंड? सेंटेंस में क्लॉज हो सकता है, पर ये जरूरी नहीं है भी क्लॉज एक सेंटेंस हो, राइट। तो आपने देखा भी किस तरह से ए, दो क्लॉजेज मिलके एक सेंटेंस को बना रहे हैं, right. So students, now we will talk about types of clause. जो क्लॉज के हैं वो कितने टाइप होते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो टाइप्स ऑफ क्लॉज में देखिए आप, जो क्लॉज के टाइप्स हैं वो टू टाइप्स ऑफ क्लॉज हैं। फर्स्ट है इंडिपेंडेंट क्लॉज, इंडिपेंडेंट क्लॉज, और दूसरा है डिपेंडेंट क्लॉज। इंडिपेंडेंट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज। तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है, जो इंडिपेंडेंट होता है वो क्या होता है, आज़ाद होता है, फ्री होता है जैसे, और डिपेंडेंट होता है वो किसी पे डिपेंड होता है, समझ गए। तो ये दो तरह के क्लॉज होते हैं। तो आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ। जैसे इंडिपेंडेंट क्लॉज का आप देखिए example, my brother lives in Sirsa. तो ये क्या है, ये इंडिपेंडेंट क्लॉज है क्योंकि ये अपने आप में एक कंप्लीट मैसेज कन्वे कर रहा है। My brother lives in Sirsa, मेरा ब्रदर सिरसा में रहता है। तो इसको, ये जो सेंटेंस है ये किसी पे भी डिपेंड नहीं है, इसलिए ये क्या है हमारा इंडिपेंडेंट क्लॉज है, या आप इसको, इसको हम मेन क्लॉज भी कहते हैं। इनके नाम होते हैं बेटा अलग-अलग, मेन क्लॉज भी कह देते हैं इसको, प्रिंसिपल क्लॉज भी कह देते हैं। तो ये इसी के नाम है। तो आपको बताया मैंने टाइप्स ऑफ क्लॉज में इंडिपेंडेंट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज दो तरह के होते हैं। इंडिपेंडेंट किसी पे डिपेंड नहीं करता। एग्जाम्पल के लिए my brother lives in Sirsa, तो अपने आप में कंप्लीट है। You look handsome in this dress, अब ये सेकंड एग्जाम्पल में आप देखिए, you look handsome in this dress, तो क्या ये अपने आप में कंप्लीट है?
यस, ये कंप्लीट है। तो you look handsome in this dress, ये भी क्या है, हमारा इंडिपेंडेंट क्लोज है, यानी कि ये किसी पे भी डिपेंड नहीं करता। तो ये तो बात हुई हमारे क्लोज की फर्स्ट टाइप की। Now we talk about second type of clause which is called dependent clause. Dependent clause या फिर इसको इस सबॉर्डिनेट क्लोज भी कह देते हैं, इसका दूसरा नाम सबॉर्डिनेट क्लोज भी बोलते हैं। तो डिपेंडेंट से समझिए आप, ये क्लोज क्या है, डिपेंड करता है, दूसरे क्लोज पे डिपेंड करता है। आपको एग्जाम्पल से ज़्यादा समझ में आएगा। देखो इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट के बारे में ये एग्जाम्पल देखिए आप। I don't know where he lives, I don't know where he lives. अब देखिए I don't know को देखिए आप, I don't know में क्या है, ये कंप्लीट मैसेज कन्वे कर रहा है, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता। तो ये क्या हो गया, ये हमारा इंडिपेंडेंट क्लोज हो गया, जो कि किसी पे डिपेंड नहीं कर रहा। अब आप ये देखिए वेयर ही लिव्स, इसको अलग करके देखते हैं हम, वेयर ही लिव्स, वह जहां रहता है, तो कोई मीनिंग, पूरा कंप्लीट मीनिंग नहीं निकल के आ रहा। तो ये क्या है, ये हमारा डिपेंडेंट क्लोज है, क्योंकि ये इस पे डिपेंड है। जब हम इसके साथ ये जोड़ के बोलते हैं I don't know where he lives, तब इसका एक कंप्लीट मीनिंग निकल के आ रहा है। तो ये डिपेंडेंट क्लोज है। अंडरस्टैंड? थोड़ा सा फिर से देख लो, क्लोज के दो टाइप होते हैं, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। इनके नाम भी मैंने बताए, इंडिपेंडेंट को मेन क्लोज भी कहते हैं और प्रिंसिपल क्लोज भी कहते हैं। तो इंडिपेंडेंट किसी पे डिपेंड नहीं करता, ये पूरा मैसेज कन्वे करता है अपने एक ही सेंटेंस में, my brother lives in Sirsa, you look handsome in this dress. तो इस तरह से ये एक कंप्लीट मीनिंग आपको कन्वे करता है। और जो डिपेंडेंट क्लोज होता है ये एक दूसरे क्लोज पे डिपेंड करता है, तब जाके इसका कंप्लीट मीनिंग निकल कर आता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया I don't know where he lives, तो ये इंडिपेंडेंट क्लोज था, ये डिपेंडेंट क्लोज था। तो आपको I hope अच्छे से पता चल गया होगा भी कौन सा इंडिपेंडेंट क्लोज होता है और कौन सा डिपेंडेंट क्लोज होता है, राइट। उसके बाद बात करते हैं जो डिपेंडेंट क्लोज है हमारा, उसके अंदर थ्री टाइप्स होते हैं। जो डिपेंडेंट क्लोज है या फिर जो सबॉर्डिनेट क्लोज कह रहा हूं मैं जिसको, इसके अंदर थ्री टाइप्स होते हैं। कौन कौन से? नाउन क्लोज होता है डिपेंडेंट क्लोज में, देखो कौन कौन से तीन आ रहे हैं, noun clause, adjective clause and adverb clause. तीन टाइप आते हैं किसमें, डिपेंडेंट में, या आप सबॉर्डिनेट कह सकते हो। इसके आगे तीन टाइप होते हैं जो हमको सीखने हैं। फर्स्ट होता है नाउन क्लोज, एडजेक्टिव क्लोज और एडवर्ब क्लोज। तो ये एडजेक्टिव के मैंने कुछ लिखे हैं, हु, हुम, विच, दैट, ये तो देखते ही आपको पता चल जाएगा एडजेक्टिव क्लोज है। तो इसके बारे में हम बात करते हैं, राइट।
So now students, we will talk about noun clause. So before we know what is a noun clause, we must know what is a noun. So noun, no need to tell. You know that noun is a name. Name of a person, name of a thing, name of a place, name of an animal, or any abstract noun, feelings like. So all these are called noun. तो कोई भी नाउन क्या होता है, कोई भी नेम जो होता है किसी भी चीज़ का, that is called noun, right. तो नाउन क्लोज है तो उसमें नाउन यानी कोई नेम को आएगा ही। So first of all definition, noun clause. A noun clause is a dependent clause that works like a noun in a sentence. तो ध्यान से समझना इसको। A noun clause is a dependent clause. तो बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने जो पहले ही अभी किया था, जो नाउन क्लोज है ये डिपेंडेंट क्लोज है, तो डिपेंडेंट क्लोज के हमने थ्री पार्ट्स लिखे थे, noun clause, adjective clause and adverb clause. तो ये डिपेंडेंट क्लोज है, यानी अपने आप में ये पूरा मीनिंग कन्वे नहीं करता। That works like a noun. अब किसी भी सेंटेंस में जो नाउन क्लोज है वो किसकी तरह काम करेगा, एक नाउन की तरह काम करता है, राइट। एक बार फिर से, जो नाउन क्लोज है पहली बात तो डिपेंडेंट क्लोज होता है, right. That works like a noun, और वो किसी भी सेंटेंस के अंदर नाउन, नाउन का काम करेगा, right. A noun clause begins with the following words. अब जो नाउन क्लोज है वो जो बिगिन करेगा वो इन वर्ड्स से बिगिन करेगा। स्टार्टिंग में ये वर्ड्स होंगे उसमें, जैसे what, whatever, whether, who, whomever, that, how, when, where, which, whichever, whoever, why, whom. So these words you will find as a subject, as a noun. Okay, तो आपको इसमें आपको ध्यान रखना है, ये कुछ एक वर्ड्स हैं तो आपको ये ध्यान रखने होंगे। ये जो नाउन क्लोज होगा इन वर्ड्स से स्टार्ट होगा और जो वो काम करेगा, जो वो सेंटेंस होगा, हाफ सेंटेंस होगा, वो किसकी तरह बिहेव करेगा, वो लाइक अ नाउन करेगा, right. So now students we talk about some examples of noun clause. What can't be cured must be endured. Second, whether tomorrow will be holiday is not certain. Third, why the minister resigned is a mystery.
Where he lives is not known to me. तो अब देखिए इस सेंटेंस के अंदर क्या है, व्हाट कांट बी क्योर्ड। अब ये क्या है, जो व्हाट मैंने आपको पीछे कुछ एक टेबल बताई थी जिसमें what, when, wherever, whichever, why, ये कुछ वर्ड्स थे जिसमें आपको बताया था ये स्टार्टिंग में यूज होते हैं नाउन क्लोज में। तो व्हाट कांट बी क्योर्ड, तो यहाँ पे देखिए व्हाट कांट बी क्योर्ड, अब यहाँ ये कैसे बिहेव कर रहा है, ये नाउन के रूप में बिहेव कर रहा है। देखो व्हाट कांट बी क्योर्ड, अब यहाँ व्हाट क्या होगा, यानी जिसका इलाज नहीं किया जा सकता, क्योर क्या होता है, इलाज करना, तो क्या होगा यहाँ कोई डिजीज होगी, means as a noun behave कर रहा है। तो what can't be cured must be endured, यानी कि उसे फिर सहन कर लेना चाहिए। तो आप एक बात इसमें नोटिस करें, अगर आपको ये जानना हो भी ये नाउन क्लोज है या नहीं है, क्योंकि इसी तरह से ही पूछा जाता है, आपको एक सेंटेंस दे दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है whether it is noun clause, adjective clause और एडवर्ब क्लोज। तो आप कैसे पता करोगे भी ये कौन सा क्लोज है, ये नाउन क्लोज है, एडजेक्टिव क्लोज है और एडवर्ब क्लोज है। तो अगर आपको आंसर what का मिल रहा है तो व्हाट का आंसर वो क्या होगा, नाउन क्लोज होगा। जैसे व्हाट मस्ट बी इंड्योर्ड, क्या चीज़ इंड्योर कर लेनी चाहिए, व्हाट कांट बी क्योर्ड, जो जिसका इलाज नहीं किया जा सकता। Second, whether tomorrow will be a holiday, तो whether tomorrow will be a holiday, ऐसे अब ये as a noun clause behave कर रहा है, ये इज नॉट सर्टेन, तो ये अभी निश्चित नहीं है। तो व्हाट इज नॉट सर्टेन, अब आपको व्हाट का आंसर मिल रहा है, what is not certain, whether tomorrow will be holiday, क्या चीज़ नहीं पता कि कल छुट्टी है या नहीं। तो ये देखिए ये आंसर हमको मिल रहा है व्हाट का मिल रहा है। थर्ड है why the minister resigned is a mystery, तो वाई द मिनिस्टर रिजाइंड, तो ये हमारा कैसे बिहेव कर रहा है, ये नाउन क्लोज के रूप में बिहेव कर रहा है। तो आप वैसे भी देखिए what is a mystery, mystery आपको यू नो सीक्रेट, जैसे क्या मिस्ट्री है, तो व्हाट इज अ मिस्ट्री, तो आंसर मिल रहा है व्हाट का, वाई द मिनिस्टर रिजाइंड, भी मिनिस्टर ने रिजाइन क्यों किया, इस्तीफा क्यों दिया, तो हमको इसका आंसर व्हाट का आंसर मिल रहा है। तो जहां भी आपको ऐसे व्हाट का आंसर मिल रहा हो तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, that will be noun clause. Next, where he lives, अब वेयर ही लिव्स, अब ही कोई पर्सन है तो नाउन, जैसे नाउन क्लोज ये नाउन के रूप में बिहेव कर रहा है, is not known to me, तो आप यहाँ व्हाट पुट करके देखिए, what is not known to me, मेरे को मतलब क्या चीज़ का नहीं पता, वेयर ही लिव्स, भी वो कहाँ रहता है। तो आपने इस तरह से देखा भी ये जो, जो नाउन के रूप में ये ऐसे यूज़ होते हैं सब्जेक्ट में, तो नाउन की तरह बिहेव कर रहा होगा, तो that will be noun clause. और जो सुपर इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपको पता करना हो whether it is noun clause और not, so you just put what. आप क्वेश्चन व्हाट पुट करके देखिए, अगर उसका आंसर वो सही बन रहा है तो in that case that will be noun clause. I hope you have understood. If you feel any sort of problem you can ask me, okay.